आज का दिन है रविवार का दिनांग 5 मार्च 2013 शुकल पक्ष हिंदू मास फालगुन तिथी त्रियोदशी नक्षत्र अशलेशा रहेगा आज का योग है अतिगंड और करण तैतिल रहेगा आज के खास दिन पर सूर्य कुंभराशी में रहेंगे और चंद्र करकराशी में र रहेगा आज का रहुकाल शाम 4 बचकर 56 मिनट से शाम 6 बचकर 23 मिनट तक रहेगा आज का दिसाशूल पश्च्रिम की तरफ रहेगा तो फिलहाल सुजोर की आत्राट टाल दें आज के दिन का महा उपाय है आज आदित्य हिर्दैस रोत का पाठ करें चलिए फ्रेंट्स अब को सफलता देगा लब पार्टनर को कोई उपाहार अवश्य दें कमजोरी महसूस हो सकती है वरिश राशी वालों रुका हुआ पैसा वापस मिलेगा अंजान व्यक्ति पर विश्वास न करें पारिवारिक वातवरन सुखल रहेगा प्रेम संबंदों में माधूर्य बना रह करक राशी वालों दिन बहतर रहेगा संबंदों में भी खटास आ सकती है करमचारियों का भी पूर्ण रूप से साथ मिलेगा दामपत्य जीवन में उचित सामन जस से बना रहेगा सिया राशी वालों दिन बहुत अच्छा गुजरेगा नौकरी पेशल लोगों को कभी संबंद रहेंगे खान पान की वज़े से पेट खराब हो सकता है कन्या राशी वालों आपका मनोबल बढ़ेगा अनावश्यक खर्चे भी सामने आएंगे उचित सावधाने बरतना आवश्यक है पति-पतनी के संबंदों में मधुर्था बनी रहेगी तुला राशी वालों अपनी उड़जा और कार्य च्छमता का भरपूर सदुप्योग करें अपने विचारों में लचिलापन मना कर रखें किसी भी तरह की उधारी ना ले चुड़चड़ापन और ठकान जैसे स्थती महसूस होगी दनुराशी वालों कार्यों के पूरे होनी की उचित संभावन कोई खास नर्णय स्थगित ही करें कब जिद था गैस की समस्या हो सकती है आपके काम सुचारों रूप से बनते जाएंगे मकर राशी वालों रिष्टदारों का आगमन होगा कोई बहतरीन उपलब्धी मिल सकती है बिसनस में फाइदे मंद इस्थती रहेगी परिशानियों की वज़े से मानसिक तनाव रह सकता है कुम राशी वालों उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलने की उमीद है करियर के साथ समझोता ना करें व्यवसाई में नए काम शुरू होंगे पारिवारिक वातावरन मधुर होगा में राशी वालों दिन अच्छा रहेगा पुरानी जायजात सम्बंधी समस्याएं होंगी ओफिशियल मामलों से सम्हल कर रहें पते पतनी के बीच मधूरता रहेगी ठकार इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद